अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए क्रिस्पी आलू और सूजी के बॉल्स की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं, साथ में लो बजट हैं और बहुत ही आसानी से आप इसे घर पर बना सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और क्रंची हैं, बहुत ही ईजिली बन जाने वाला snack है ये। तो इस बार Ramadan में इसे ज़रूर से ट्राई करिएगा। बहुत ही क्रिस्पी, क्रंची और करारे से ये बॉल्स बनकर तैयार होते हैं। केचप और हरी धनिया की चटनी के साथ ये बहुत ही मज़े के लगते हैं। तो रेसिपी स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट है, आप वीडियो को लाइक करिए और चैनल पर अगर नए हैं तो इसे एक बार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिए, तभी मेरी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगी। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने पैन लिया है, जिसे मीडियम फ्लेम पर मैंने एक टेबल स्पून oil गर्म कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे एक कप सूजी। तो ये सूजी डालने के बाद हम इसे अच्छे से हल्के से भून लेंगे। बहुत ज़्यादा हमें इसका कलर नहीं चेंज करना है, ना बहुत ज़्यादा भूनना है, बस लाइट फ्राई करेंगे। तो इसके साथ हम यहाँ पर एक चम्मच डाल देंगे काला नमक और एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च। तो यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर भी आप डाल सकते हैं और इसे अच्छे से चलाकर मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे। तो एक कप अगर हमने सूजी ली है तो डेढ़ कप पानी डालेंगे, यानी जितने भी हम सूजी लेंगे उसका डेढ़ गुना पानी ऐड करेंगे। ये साढ़े तीन सौ से चार सौ एम एल पानी है। अब हम इसे लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। तो जब तक ये एक लम्प की शक्ल में नहीं आ जाता तो हमें इसे डो की फॉर्म में बनाना है। और अब जब इस तरह से ये हो जाएगा एक जगह पर, तो अब इसको साइड पर रख देंगे और ऊपर से oil अप्लाई करके ढक के रखेंगे ताकि इसमें पपड़ी ना जमने पाए। इधर चार medium साइज़ के मैंने आलू ले लिए हैं, जिसे हम मैशर से अच्छे से मैश कर लेंगे। और अगर आप चाहें तो इसे ग्रेट करके भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बिल्कुल बारीक ग्रेट करिएगा। तो यहाँ पर अच्छे से मैश करने के बाद हम इसमें कुछ मसाले अप्लाई करेंगे। तो इसको मैंने मैश करके साइड पर मैशर को रख दिया है। अब हम यहाँ पर डालेंगे एक छोटा चम्मच काला नमक और साथ में एक छोटा चम्मच डालेंगे लाल मिर्च। कुटी हुई लाल मिर्च मैंने यहाँ पर डाली है, आप लाल मिर्च का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। और इसी के साथ हम डालेंगे आधा चम्मच garam masala का पाउडर और आधा चम्मच हम डालेंगे ज़ीरे का पाउडर। तो सिंपली मैंने ज़ीरे को भून कर मिक्सर में पीस लिया था। और इसी के साथ हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और इसी के साथ में हम डालेंगे आधा चम्मच ब्लैक pepper powder, यानी कि काली मिर्चों का पाउडर। इसे भी आप मिक्सर में डालकर पीस के बना सकते हैं या बाहर रेडीमेड भी मिलता है, इस तरह से भी ले सकते हैं। और साथ में हम डालेंगे एक चम्मच क्रश coriander seeds, यानी कि जो साबुत धनिया होती है उसे मैंने भून कर मिक्सर में पीस लिया था। और एक चम्मच chaat masala पाउडर ऐड करेंगे। और इसी के साथ यहाँ पर हम डालेंगे एक medium साइज़ की प्याज को चॉप करके मैंने यहाँ पर डाला है। और साथ में एक मुट्ठी धनिया को मैंने काट के रख लिया था, उसे मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है। आप अपनी पसंद के इसमें vegetables भी ऐड कर सकते हैं इसको और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए। और साथ में मैंने यहाँ पर तीन से चार हरी मिर्चें लिए थे जिसको मैंने फ़ाइन चॉप कर लिया था, उसे भी हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। यहाँ पर हरी धनिया के साथ मैंने पुदीने के पत्ते भी ऐड किए हैं, उससे इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग हो जाता है। अब इन सारी चीज़ों को डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर मैंने पहले चम्मच से इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है, फिर बाद में हाथों से अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। तो यहाँ पर सारा जो मिक्सचर है हमारा वो रेडी हो गया है।
और अब हमने यहाँ पर जो डो बना कर रखा था रवे का, यानी सूजी का, उसको भी मैंने यहाँ पर ढक के रखा था ऊपर से oil अप्लाई करके, क्योंकि अगर हम ऐसे ही रखते तो इसमें पपड़ी जम जाती। तो यहाँ पर मैंने एक बॉल के शेप में इस तरह से ले लिया है डो को और उसके बाद इस तरह से हम इसको स्प्रेड करेंगे और जो हमने आलू का मिक्सचर तैयार किया है उसे यहाँ पर इसके अंदर हम ड्रॉप करेंगे और फिर इस तरह से इसको फोल्ड करेंगे। जिस तरह से हम आलू का पराठा बनाने के टाइम पे इस तरह से डो को तैयार करते हैं उसी तरह से हम इसको बना लेंगे। तो यहाँ पर बिल्कुल भी क्रैकलेस होना चाहिए, इसको कहीं पर से भी खुला नहीं रहना चाहिए। तो इस तरह से हमने बॉल इसका तैयार कर लिया है। तो ये बहुत आसानी से हो जाएगा, आप एक बार करके इसको देखिएगा। तो इसी तरह से हम यहाँ पर दूसरा बॉल भी तैयार कर लेंगे। सबसे पहले डो लेंगे और इसके बाद हम इसको यहाँ पर इस तरह से स्प्रेड कर लेंगे और फिर यहाँ पर जो आलू का मिक्सचर है इसके अंदर फिल करेंगे, जो स्टफिंग हमने तैयार की थी। इसके अंदर फिलिंग को डालने के बाद हम इस तरह से इसको फोल्ड कर देंगे। तो यहाँ पर बिल्कुल भी कहीं से खुला नहीं रहना चाहिए और इस तरह से हमने सारे बॉल तैयार करके रख लिए हैं। यहाँ पर थोड़ा सा मिक्सचर हमारे पास बच भी गया है, तो ये सारे के सारे बॉल्स को हमने रेडी करके साइड पे रख दिया है। अब हम रखेंगे oil को। तो यहाँ पर oil मैंने मीडियम हॉट पे कर लिया है। तो यहाँ पर तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए, वरना जो बॉल हैं वो अंदर ही अंदर तेल पी जाएंगे और अच्छे से नहीं बन पाएंगे। तो यहाँ पर कम गर्म भी नहीं होना चाहिए तेल और बहुत तेज़ भी नहीं होना चाहिए। अगर तेज़ होगा तो ये ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे, और अगर कम गर्म होगा तेल तो ये अंदर ही अंदर तेल को पी जाएंगे और अच्छे से फ्राई नहीं हो पाएंगे, तो स्वागी हो जाएंगे थोड़े से। तो यहाँ पर तेल मीडियम हॉट था और हमने यहाँ पर सब ड्रॉप कर दिए हैं जो बॉल्स थे, और इन्हें दोनों साइड से हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक के लिए। तो यहाँ पर ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और क्रंची बनकर तैयार हुए हैं। अभी इसे निकाल कर मैंने टिश्यू पेपर पे इसको डाल दिया है ताकि जो एक्स्ट्रा oil है वो एब्जॉर्ब कर ले टिश्यू पेपर। और यहाँ पर सेकंड बैच में भी मैंने इसको फ्राई कर लिया है। तो दो बैचेस में मैंने इसको फ्राई किया है आधे आधे करके। तो यहाँ पर तो यहाँ पर टोमेटो केचप और हरी धनिया की चटनी के साथ मैंने इसको सर्व किया है। अगर इन चटनी की रेसिपीज़ चाहिए आपको तो आप मेरे चैनल पर जाकर इसको चेक कर सकते हैं। इनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, वहाँ पे जाके भी आप इसे चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर बहुत ही क्रिस्पी क्रंची से हमारे जो सूजी और आलू के बॉल्स हैं बनकर रेडी हो गए हैं। आप भी इसे इस बार ramzan में ज़रूर से ट्राई करिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर से बताइएगा कि आपको ये बॉल की रेसिपी कैसी लगी। तो वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।